नमस्कार बहुत स्वागत है आपका हनुमान जी जिन्होंने स्वेम ही इस मंत्र की रचना की है आज हम उसके बारे में बताएंगे लेकिन आपको तो पता ही है हनुमान जी अपने तन पर सिंदूर का लेप किये रहते हैं क्या आपको पता है इसका कारण क्या है साइद बहुत कम भी लोग जानते होंगे, क्योंकि एक दिन हर्मान जी ने मा सीता से पूछा कि वह मांग में सिंदूर क्यों लगाती है, तब माता सीता ने उत्तर दिया कि वह ऐसा स्रीराम जी के दिरगायू और स्वस्त जीवन के लिए करती है, साथ ही ऐसा करने से राम जी उन पर परसन होते हैं और उन दोनों का प्रेम अमर होता है बस फिर क्या था हरमान जी ने माता सीता को भी पीछे छोड़ दिया और वह तो पूरे सिंदूर में हो गए पूरे सरीर पर वह सिंदूर लगा लिए कि राम जी की आयू भी लंबी हो और उनसे प्रेम भी करें वैसे तो अगर हम मानें तो सीता यानि आत्मा और जो भ्यक्ति इस मुहमाया में फस जाता है वो राम जी को कहां से पाएगा इसलिए तो हनुमान जी हैं हमें अपनी सक्ति से सही राह दिखाते हैं राम जी की भक्ति से वो हम पर किरबा बरसाते हैं जब सीता माता ने राम जी को राम जी की अंगुठी देते हैं सीता माता को तब आत्मा को परमात्मा से मिलाने वाला चीज वो करते हैं जो परम ग्यान है क्योंकि ऐसा माना जाता है अगर आप हनुमान जी की पुझा करते हैं तो जीवन में जितनी भी बुराईया है जितने भी आपके तकलीफ हैं भैय हैं उनसे आप दूर हो जाते हैं आप में ओद्वेतिक आध्यात्मिक सक्तियां आ जाती है और स्री राम जी की पूजा, हनुवान जी की पूजा करने से तो वैसे भी स्री राम जी प्रसंद होते हैं राम को पालेंगे अगर आप हनुवान जी की पूजा करते हैं तो लेकिन राम जी का नाम ले लेते हैं तो हनुवान जी वैसे भी आप पर पर प्रसंग हो जाते हैं हनवान जी की पूजा करने से आप पर कोई संकट आही नहीं सकता अगर आए भी तो बिना छुए ही दूर चला जाता है रोग सोक सब कुछ दूर हो जाता है और एक और एक परसंग आता है रावायन में कि हनवान जी के जो पुत्र थे मकरधज मेगनात की मिर्थु के बाद राम और लक्षमन को चुरा कर पाताल ले जाएगा और उन्हें माचंडी की बली चढ़ा देगा जब हनुमान जी को यह बात पता चली तो वे उनके दौर पर खड़े हो गए जिससे अही रावन भीतर ना जा सके तब अही रावन भीषन के भेश में आया और हनुमान ने उ हुते वे राम और लक्षमन को ऊठाकर पताल ले गया और जैसे हमान जी को पता चला दौर पर हनुमान जी को मकर धवजरण नामक दौरिपाल मिला जो अधा बंदर और अधा मगरमच था उसने हनुमान जी से कहा कि य Skyda पी उसके पिता हैं फिर वह अब उसे पराजित नही नहीं देगा तब हनुमान जी कहते हैं कि उनका तो कोई पुत्र ही नहीं तब मकरद्वज उन्हें अपने जन्म की कथा सुनाते हैं लंका धन के पस्याद जब हनुमान जी अपनी पूछ की आग बुझाने के लिए समुद्र में कूदे तो उनके पसीने की एक बुंद एक बल सद्वज को प्रास्त किया और अंदर जा पहुंचे किन्तु अहिरावन को प्रास्त करना संभव नहीं था क्योंकि हनुमान जी को ग्याद हुआ कि अहिरावन तभी मारा जा सकता है जब पांच दिसाओं में विसेश अस्थानों पर जलती ज्योतियों को एक साथ उसी पल मे जा ऐसे को वापस ले आये इसलिए तो हनुमान जी के पांच मुख है पूरव दिसा में कपी या हनुमान जी जो पाप का नास करते हैं और अच्छी बुद्धी देते हैं दक्छी में नर्सिंग जो सत्रोगानास करते हैं और बिजय दिलाते हैं पस्छी में गरुड़ जो बिस और अन ना दिखने वाले समझ में ना आने वाले अनिष्टों से भी रक्षा करते हैं और उत्तर दिसा में बराह जो अस्ट निदियां देने वाले और गरह दसा दूर करने वाले हैं। कि हनुमान जी की पूजा करने से या उनका मंत्र जपने से यहां तक कि सनी देव भी आपका कुछ नहीं बिगारते आप पर किरपा बरसाते हैं। राबन सभी गरहों को अपने पैर की नीचे दवा कर रखा था जिससे कि वह मुक्त ना हो सके और उधर देपताओं ने गरहों की मुक्ते की एक योजना भी बनाई। और योजना के अनुसार नारद ने राबन के पास जाकर पहले उसका यसगान किया फिर उससे कहा कि गरहों को जीत कर उसने बहुत अच्छा किया। पर जिसे जीता जाए पैर उसकी कमर पर नहीं उसकी छाती पर रखना चाहिए। राबन को यह सुझाव अच्छा लगा उसने अपना पैर थोरा सा उठा कर गरहों की पलटने का आदेश दिया और ज्यों ही गरह पलटे सनी ने तुरंत राबन पर अपनी दृष्टी डाल द दिया कि वह बिना सिबलिंग पर पैर रखे भाग नहीं सकता था। वह जानता था कि सनी सिब के भक्त और उसका सिस्से होने के कारण कभी भी सिबलिंग पर पैर नहीं रखेगा पर उसकी सनी दसा आरंभ हो चुकी थी। हनुमान जी सीता को खोशते वे लंका पहुँच गय अब सनी ने हंवान जी से प्राफना की कि वह धेपताओं के हित के लिए अपना सिरसिबलिंग और उसके पैर के बीच में कर दे जिसे वो उसके सिर पर पैर रखकर उतर भागे हनवान जी ने पुछा ऐसा करने से उनपर सनी का क्या दूस परभाव होगा सनी ने बताया कि उनका घर परिवार उनसे बिछड जाएगा हनुमान जी बान गये क्योंकि उनका तो कोई घर परिवार था ही नहीं इस उपकार के बदले सनी देव ने हनुमान जी से कोई बर मांगने से लिए कहा का हनुमान जी ने बर मांगा कि सनी देव कभी उनके भक्तों का अहित ना करे और सनी देव ने तथास्तु कहा अब हम बात करेंगे वो कौन सा मंत्र है जिसका अगर आप सोने के पहले जब करते हैं तो यकिनन आपके जीवन में चमतकार होने लगेंगे और वो मंत्र है यानि हमारे जीवन में जो बहुत घोर संकट है हेनाथ उसे दूर कीजिए तो छुटकारा पाने के लिए संकटों से विपत्तियों से ये मंत्र बहुत ही कारगर है और ये चौपाई अपने आप में मंत्र है और उसका प्रभाव भी बहुत अनोखा है इस मंत्र का एकदम आप बहुत ही सरल है आप इसका जब कर सकते हैं और यकिन मानिए जीवन में जो संकट हैं वो दूर हो जाएंगे क्योंकि ये भगवान से हम प्रात्ना करते हैं कि इस संकट को दूर कीजिए जीवन में एक सही राह दिखाईए हरहर महादेव